फ्रेंड्स, अभी मैं बात कर रहा हूँ दो शेयरों के बारे में। फर्स्ट है आपका I F C I and second आपका होगा GTL INFRASTRUCTURE। इन दोनों शेयरों के बारे में मैं फुल ENALYSIS करूंगा, फंडामेंटल ENALYSIS करूंगा एंड आपको फाइनेंशियल रिजल्ट्स भी चेक कराऊंगा एंड इसका चार्ट पैटर्न भी दिखाऊंगा, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखाऊंगा। तो उसके पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप नए हो तो, और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर कर दीजिए। ओके, तो मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ पे IFCI share के बारे में एंड मैं सबसे पहले यहाँ पे चलता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। जैसा कि आपको यहाँ शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे चेक हो रहा होगा, इसमें एक बहुत बड़ी होल्डिंग प्रमोटर की 63.81% एंड 2.5% होल्डिंग यहाँ पे एफ आई आई की है एंड 9.3% होल्डिंग यहाँ डी आई आई की है एंड पब्लिक की यहाँ बहुत बड़ी होल्डिंग है 25% एंड बैंक इंस्टीट्यूशन की यहाँ पे 0.01% होल्डिंग है। वेल मेंटेन्ड चार्ट पैटर्न है जिसको हम बोलते हैं वेल मेंटेन्ड, बहुत ही अच्छा वेल मेंटेन्ड मेंटेन्ड चार्ट पैटर्न है। ओके, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है इस शेयर के बारे में। एंड जैसा कि मैंने ये आपको कल भी चार्ट पैटर्न यहाँ पे शो कराया था एंड आप यहाँ देख सकते हैं प्रमोटर जो अपनी होल्डिंग है वो लगातार इंक्रीज कर रहे हैं एंड कोई भी यहाँ पे होल्डिंग प्लेस्ड नहीं है, तो ये एक अगेन पॉजिटिव साइन है। प्लेसिंग का मतलब होता है कि कोई भी यहाँ होल्डिंग प्रमोटर ने अपनी गिरवी नहीं रखी है, कर्ज उस पर नहीं उठाया। ओके, तो ये पॉजिटिव साइन यहाँ पे बन के आ रहा है। एंड एफ आई एस की होल्डिंग यहाँ पे जरूर लास्ट जून 2021 से सितंबर 2021 में जरूर 0.3 करोड़ रुपए यहाँ 0.3% यहाँ जरूर कम हुई है एंड ये थोड़ी नेगेटिव साइन था एफ आई एस के, एफ आई एस के पर्पज़ से। बट चलिए हम डी आई एस की बात कर लेते हैं। डी आई एस ने भी हल्की सी यहाँ होल्डिंग कम की है एंड यहाँ से भी होल्डिंग इसने कम की थी मार्च 2021 से जून 2021 में भी यहाँ नेगेटिव थोड़ी सी कम की थी एंड देन अगेन फिर कम की। ओके, तो ये सारी होल्डिंग्स है जो निकल पब्लिक की लगातार ज़रूर बढ़ रही होगी। हाँ, यहाँ पे हल्की सी ग्रो की है एंड यहाँ पे हल्की सी यहाँ पे कम <coughs> यहाँ पे ज़रूर थोड़ी बहुत ज़्यादा कम हुई थी मार्च 2021 से जून, जून 2021 में 2% अराउंड 2% यहाँ पे कमी हुई थी, देन अब थोड़ी सी यहाँ पे बढ़ गई है। ओके, 0.5% जून 2021 से सितंबर 2021 में यहाँ जरूर इंक्रीज हुई है। एंड अदर्स की बात करें तो बैंकिंग इंस्टीट्यूशन ने अपनी होल्डिंग यहाँ पे जीरो कर दी थी, देन फिर से इसने सितंबर 2021 में यहाँ पे अपनी होल्डिंग फिर से यहाँ पे कर दी है। ओके, तो ये एक पॉजिटिव साइन यहाँ पे जरूर निकल के आ रहा है। ओके, अब हम इसमें चेक करते हैं सबसे पहले फाइनेंशियल रिजल्ट। जैसा कि आपको फाइनेंशियल रिजल्ट्स में चेक हो रहा है कि जून 2021 से सितंबर 2021 में जरूर इनका जो लॉस है वो जरूर कम हुआ है, बट अभी आप चेक कर सकते हैं कि एक लॉस मेकिंग कंपनी, यदि आप IFCI शेयर्स में पैसा लगाते हैं तो आप ये मान लीजिए कि आप एक लॉस मेकिंग कंपनी में पैसा लगाने जा रहे हैं। बट इसका जो टारगेट है वो बहुत ही ऊपर होने वाला है क्योंकि अभी अपने एक बहुत ही अच्छे प्राइस पे अवेलेबल है एंड अट्रैक्टिव प्राइस इसको हम बोल सकते हैं। प्राइस एंड वॉल्यूम की बात करते हैं तो ये इसके अच्छे खासे रिटर्न है, आप देख सकते हैं वन ईयर के रिटर्न से आप सारे रिटर्न अच्छे, वन वीक का रिटर्न भी ten, thirty two percent and one month का twenty six percent, three month का thirty nine percent, then Y T D year to date first जनवरी से अभी तक का sixty nine percent and then one year का भी सेवेंटी एट परसेंट रिटर्न यहाँ पे एक अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे शो रहा है। एंड डिलीवरी की बात करें तो आज भी इसमें वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। अभी डिलीवरी मैं आपको लेटेस्ट अपडेट दे दूंगा पाँच बजे के बाद। एंड देन आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपके पास जो लेटेस्ट अपडेट पाँच बजे छः बजे के समथिंग आएगी वो आपके पास आ जाएगी। यहाँ पे डिलीवरी का पता चल जाएगा शाम के मार्केट क्लोज होने के बाद। अभी तो मार्केट क्लोज नहीं हुआ है, जो अभी टाइम हुआ है वो है दो बज के थर्टी सेवन मिनट जब मैं ये वीडियो अपलोड करूँगा ओके तो अभी तो ये प्राइस चल रहा है बट मार्केट क्लोजिंग के बाद क्या पता क्या प्राइस हो इसका बट अभी इसकी यहाँ पे डिलीवरी शो नहीं हुई है बट हम कल की डिलीवरी की बात कर लेते हैं तो कल थर्टी परसेंट की डिलीवरी हुई थी एंड then one week की तो यहाँ पे डिलीवरी भी अच्छी खासी उठाई जा रही है एंड प्राइस है जो इंक्रीज होता जा रहा है। यहाँ पे आज वॉल्यूम तो वॉल्यूम तो काफ़ी ज़्यादा है सिक्स करोड़ का, कल के बराबर ही है। तो यहाँ पे हम बात कर लेंगे कि क्या डिलीवरी है, आप पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ओके तो आपको पता चल जाएगा एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। इसके बाद फिर हम यहाँ पे बात करते हैं इनसाइडर की। तो मैंने आपको ये कल भी बताया था कि यहाँ पे जो इंसाइडर है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, जो लगातार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे लगातार माल उठाया है। सिक्सटी वन परसेंट होल्डिंग थी, देन इन्होंने अपनी होल्डिंग यहाँ पे इंक्रीज की है सिक्सटी थ्री परसेंट एंड ये इन्होंने माल उठाया था अप्रैल 2021 में एंड ये उठा रहे हैं माल यहाँ पे, प्रमोटर यहाँ पे जरूर माल उठा रहे हैं एंड इनका जो रेट था वो यहाँ पे तेरह रुपये सात पैसे एंड देन उसके पहले भी इन्होंने उठाया था दस रुपये दस रुपये दस रुपये पे माल उठाया था। यहाँ पे ये थोड़ी गलत है क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको यहाँ पे शो रहा है सेवन परसेंट नहीं है, यहाँ पे two point seven nine percent है, यहाँ पे ये थोड़ी ज़रूर गलत दिया गया है ओके। तो इनने जो माल उठाया था वो तेरह पॉइंट सेवन में उठाया था, देन इस समय जो प्राइस है वो ये है एंड दस रुपये में भी इनने एक बहुत बड़ा माल उठाया था। आप यहाँ क्वान्टिटी देख सकते हैं दो सौ मिलियन की क्वान्टिटी है। तो ये इनने अभी ये उन्होंने उठाया था दस रुपये में एंड देन इस समय इसका प्राइस इतना चल रहा है ओके। तो ये सारे फंडामेंटल्स के बारे में बात करनी होती है जो मैंने आपसे बात कर ली है। एंड देन आपको मैं ये भी बता दूं कि ये फाइनेंशियल्स में काम करती है ये जो कंपनी है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसको जो प्रॉफिट है यहाँ पे ये निकल के आ रहा है, रेवेन्यू ये निकल के आ रहा है। नेट प्रॉफिट की बात यहाँ पे करते हैं तो नेट प्रॉफिट मैंने आपको बता ही दिया कि आप एक लॉस मेकिंग कंपनी में इन्वेस्ट करने जा रहे हैं यदि आप इसमें इन्वेस्ट लगाते हैं। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो ये भी लॉस में दिखाई जाएगी। एंड डेप्ट टू इक्विटी की बात करें तो ये ज़रूर यहाँ पर पॉजिटिव साइन में निकल के आ रही है ओके। एंड जो कंपनी की बात करें तो company financial long term leading institution finance में काम करती है ओके। तो ये सारे जो चार्ट पैटर्न है ये यहाँ पे निकल के आ रहे थे। LATEST NEWS की बात करें तो मैंने आपको बता ही दिया। एंड इसके पीयर्स हैं, पीयर्स की बात करें तो ये सारे इसके पीयर्स हैं। इसके जो सेक्टर में जो सबसे बड़ा जो शेयर है जिसका मार्केट कैप सबसे ज़्यादा है वो है आपका S B I card okay. And ये सारे इसके पीयर्स कॉम्पिटिटर हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका भी, इसका भी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो कहीं कम नहीं है। मैं आपको यहाँ पे शो करा दे रहा हूँ कि इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो ये है तीन हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए का ओके। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से ठीक है कंपनी एंड गवर्नमेंट कंपनी है, प्रमोटर इसमें गवर्नमेंट है, तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। थोड़ी कम रिस्क की यहाँ पे समझ में आ रही है। एंड सेकंड सेकंड शेयर की मैं यहाँ पे बात करता हूँ जिसका नाम है जी टी एल इंफ्रा ओके। यहाँ पे थोड़ी गलत हो गया, मैं यहाँ पे फिर से थोड़ी सही कर ले रहा हूँ। G T L infra okay, यहाँ पे आ जाएगा G T L infra. Then इस समय इस शेयर का जो प्राइस है वो 1.6 पे चल रहा है, बहुत ही छोटा शेयर है, पेनी स्टॉक है। 1.60 पे इसका प्राइस चल रहा है। जो कल का इसका जो प्राइस था वो आपको यहाँ पे पता है, जो प्रीवियस क्लोज था वो 1.55 रुपीज़ था एंड आज का जो ओपन प्राइस था वो 1.6 था। देन उसके बाद थोड़ी सी हल्की सी यहाँ पे अपना बॉटम इसने 1.55 का बनाते हुए फिर अपना ये ऊपर ये कांस्टेंट ही रहा, 1.6 पे ही रहा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये आज भी अपर सर्किट में ही चल रहा है एंड इसका जो अपर सर्किट है वो 3.23 का ही लगता है, जीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव रुपये की यहाँ पे बढ़त दिखाई देती है। एंड इसके हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो मैं आपको यहाँ पे बार बार बताता रहता हूँ, इसका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो IFCI के मुकाबले तो बहुत कमज़ोर यहाँ पे नज़र आता है, क्योंकि यहाँ पे जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो एक छोटी सी होल्डिंग है zero point three three percent and इसमें एक बहुत बड़ी होल्डिंग यहाँ पे डी I I की निकल के आती है fifty nine point seven one percent okay and public की होल्डिंग 35.05 परसेंट होल्डिंग निकल के आती है एंड एफ I I की भी होल्डिंग ठीक ठाक होल्डिंग है एंड बैंकिंग मतलब इसमें भी सभी की होल्डिंग है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है ठीक ठाक ही होल्डिंग है बट इसमें एक जो बहुत बड़ा नेगेटिव साइन है वो यही निकल के आता है कि इसमें जो प्रमोटर की होल्डिंग है थ्री पॉइंट थ्री थ्री उसमें से भी प्रमोटर ने हंड्रेड परसेंट जो होल्डिंग है वो यहाँ पे प्लेजिंग करके रखी हुई है गिरवी रखी हुई है और इस इस होल्डिंग के एवज में उनने कुछ पैसा उठाया हुआ है। तो हम ये भी कह सकते हैं प्रमोटर यहाँ से एकदम भाग चुके हैं एंड जो पूरा माल है वो यहाँ पे डी I I के हाथ में है। डी I के हाथ में बहुत बड़ी होल्डिंग सिक्सटी परसेंट होल्डिंग यहाँ पे निकल के आती है एंड एफ I I के हाथ में यहाँ पे वन पॉइंट नाइन परसेंट होल्डिंग। और जो दूसरा इसमें सबसे बड़ा रोल है वो यहाँ पे पब्लिक का नजर आता है thirty five percent and consistently public की होल्डिंग गिरी हुई है, तो ये भी एक बहुत बड़ा नेगेटिव साइन है, मतलब सब लोग अपना अपना माल बेच के यहाँ पे पब्लिक को दे रहे हैं, ओके। बट ये जो शेयर है ये छोटा प्राइस है तो इसमें क्या है रिटेल इन्वेस्टर कुछ ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, बट आपको ऐसा नहीं करना है। यदि आप इसमें अपर सर्किट लग रहे हैं तो आप ये भी मान के चलिए कि इसमें लोअर सर्किट भी लग सकता है, तो आप अवेयर रहिए एंड आप लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए कि जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे एंड आप इसमें प्रॉफिट निकाल पाएँ, ओके। एंड फाइनेंशियल्स की इसमें बात करते हैं तो फाइनेंशियल्स में हम देखते हैं कि यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है वो ज़रूर यहाँ पे यहाँ पे हल्की सी प्रॉफिट तो यहाँ पे बढ़ी है, बट ये लॉस मेकिंग कंपनी है, प्रॉफिट इसमें से बढ़ी है, मतलब लॉस इनका जो है वो कम हुआ है, दस करोड़ ज़रूर यहाँ पे कम हुआ है, ये एक पॉजिटिव साइन है। बट यहाँ पे आप यदि इस कंपनी में भी पैसा लगा रहे हैं तो आप एक लॉस मेकिंग कंपनी में पैसा लगाने जा रहे हैं, आप ये यहाँ पे क्लियर कर लीजिए। एंड इसकी जो सेल्स है वो ठीक है, पिछली बार से ज़रूर बढ़ी है, अदर इनकम भी यहाँ पे हल्की सी कम हुई है एक करोड़ की, एंड देन टोटल इनकम तो यहाँ पे बढ़ी के आएगी। एंड जो एक्सपेंडिचर है इनमें अच्छा खासा लगाम लगाया है तो इनका जो प्रॉफिट है वो थोड़ी प्रॉफिट यहाँ पे बढ़ा है एंड लॉस जरूर यहाँ पे कम हुआ है, तो ये प्रॉफिट मेकिंग कंपनी अभी तो नहीं है, जब बनेगी तो हम इस पर बात करेंगे। एंड अब हम इस पर बात करते हैं इसके यहाँ पे इनसाइडर पैटर्न की। तो इनसाइडर में कोई ना माल उठाया तो नहीं है, नहीं, यहाँ पे जरूर यहाँ पे शो हो रहा है कि तीस नवंबर को यहाँ पे माल बेचा गया है पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा, ओके। तो ये सब यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रही है, तो यहाँ पे माल बेचा जा रहा है एंड ये प्लेस्ड किया गया है, ये प्लेस्ड किया गया है। एंड यहाँ पे जो मार्केट में जो पंजाब नेशनल बैंक के पास जो माल रखा हुआ है इनने, जो हमने मैंने आप मैंने आपको यहाँ पे पहले बताया GTL INFRASTRUCTURE का जो भी थ्री पॉइंट थ्री नाइन जो होल्डिंग है प्रमोटर की, वो उसने प्लेजिंग की है। प्लेजिंग थ्री नाइन जो इनने जो प्लेजिंग जो की थी जो प्रमोटर ने वो वो पीएनबी को की थी एंड पीएनबी ने अपना पैसा चुकाने के लिए उनकी प्लेजिंग को यहाँ पे मार्केट में जरूर यहाँ डिस्क्लोज किया होगा एंड वो कुछ क्वांटिटी पीएनबी ने इन दो बैंकों ने यहाँ पे बेची है, आईडीबीआई ने एंड पीएनबी में। तो ये सारी न्यूज़ यहाँ से शो हो रही है। एंड यहाँ पे देखते हैं तो ये एक जो कंपनी है इसने जरूर यहाँ पे माल उठाया था टू पॉइंट सिक्स सेवन की प्राइस में, लेकिन ये बहुत पुरानी बात है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो हज़ार सोलह की बात है, तो इसको लगभग लगभग पाँच साल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो ये अभी न्यूज़ ये नहीं देखेंगे, ये अपने कोई काम की न्यूज़ नहीं है। एंड यहाँ पे जो प्राइस देखेंगे, प्राइस परफॉर्मेंस, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वाई टी डी फर्स्ट जनवरी से अभी तक का इसका रिटर्न एक अच्छा खासा रिटर्न है। एंड हम देख सकते हैं कि वन ईयर पहले मतलब सिक्स दिसंबर के पहले सिक्स दिसंबर सिक्स दिसंबर एंड 2020 को इस शेयर का जो प्राइस था उससे अभी 220 परसेंट बढ़ के मतलब आपका साढ़े तीन तीन से साढ़े तीन गुना यहाँ पर प्रॉफिट मिल चुका है। एंड थ्री ईयर का जो देखते हैं तो यहाँ पे ओनली सिक्सटी परसेंट ही रिटर्न आपको शो हो रही है। एंड नीचे चल के देखते हैं तो आज के दिन इसका जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा है, चार करोड़ का है, कल के दिन पाँच करोड़ का था। एंड then चार, पाँच छः यही वॉल्यूम निकल के आ रहा है। बट आज का अभी डिलीवरी यहाँ पर पैटर्न नहीं आया है कि क्या डिलीवरी उठाई गई है, क्योंकि अभी जो टाइम है वो तीन बजे का टाइम है। अभी जो टाइम है वो तीन बजे है। एंड आपको ये जो डिलीवरी पैटर्न है ये मैं शाम को एक और नेक्स्ट वीडियो में आपको दे दूंगा, तो उससे फुल एनालिसिस हो जाएगा कि इसमें क्या डिलीवरी उठी है। हो सकता है कि इसमें काफ़ी सारी डिलीवरी उठी उठी होगी, इसमें आप सिक्स सेवेंटी से हंड्रेड परसेंट तक की डिलीवरी उठ सकती है। तो यदि आपको डिलीवरी पैटर्न और इससे संबंधित कोई भी न्यूज़ चाहिए तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके आगे फिर हम आगे चलते हैं तो यहाँ पे चेक करते हैं ओवरव्यू में यहाँ पे जाके कि जो कंपनी के यहाँ पे प्रॉफिट्स हैं वो किस तरह के रेवेन्यू है। आप देख सकते हैं यहाँ पे रेवेन्यू चौदह सौ नौ करोड़ का रेवेन्यू है। रेवेन्यू ज़रूर इनका कम हुआ है, आप देख सकते हैं रेवेन्यू लगातार इनका कम हो रहा है। 2020 से 2021 में भी यहाँ ईयर वाइज भी कम हुआ है। एंड then पीछे से भी देखते हैं तो 2017 से भी जरूर इसमें रेवेन्यू में जरूर एक बहुत बड़ा डाउन यहाँ पे शो हो रहा है। एंड नेट प्रॉफिट की यहाँ पे बात करते हैं तो कोई भी प्रॉफिट नहीं है, लॉस मेकिंग कंपनी है, लॉस जरूर यहाँ पे हल्का सा कम हुआ है। एंड अदर पहले से भी जरूर कम हुआ है, बट अभी भी लॉस मेकिंग कंपनी है। ये मैं आपको पहले भी वहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न के पहले फाइनेंशियल्स में बता चुका हूँ। एंड डेप्ट टू इक्विटी चेक करते हैं तो डेप्ट टू इक्विटी में यहाँ पे जीरो जीरो है, कोई भी डेप्ट नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं, ये एक पॉजिटिव साइन जरूर निकल के आ रहा है। एंड आप यहाँ देख सकते हैं टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट की कंपनी है, ये फाइव जी टावर लगाती है। मैं कई वीडियो में यहाँ पर जिक्र भी कर, कर चुका हूँ, तो आप प्ले लिस्ट में जाके और भी वीडियो चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कई वीडियो इसके ऊपर ऑलरेडी बना रखी है, तो वहाँ से आप और भी फंडामेंटल्स इसके चेक कर सकते हैं। ओके, तो थैंक you, video को आप लाइक जरूर कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.